आज हम चाइल्ड डेवलपमेंट एंड pedagogy से थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं। यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर वन है, समानांतर खेल क्या है? तो समानांतर खेल वो होते हैं जो बच्चा स्वतंत्र रूप से अकेले में खेलता है। तो इसका जो फोर्थ ऑप्शन है वो करेक्ट है, मतलब अलग अलग खेलना। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, विद्यालयों में सह पाठ्येतर गतिविधियाँ क्यों कराई जाती है या क्यों करवाई जानी चाहिए? जो हमारी को करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं वो क्यों होती है? वो इसलिए होती है कि बच्चे की जो है ओवरऑल डेवलपमेंट हो सके। देखिए यहाँ पे ऑप्शंस आप लोग पढ़ सकते हैं, जहाँ मुझे लगेगा समझाने की ज़रूरत है वहाँ रुक के क्वेश्चन को, तो आप लोग, मैं उसको समझाऊंगी। बाकी क्योंकि ये तो देखने से ही पता चल रहा है और हमें पता है कि को करिकुलर एक्टिविटी क्यों करवाई जाती है कि बच्चे का ओवरऑल डेवलपमेंट हो सके, ठीक है। सिंपल सा है, ओवरऑल डेवलपमेंट जहाँ दिखे वैसे तो हम उसी पर टिक कर देते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, स्मृति के शिक्षण प्रतिपा शिक्षण प्रतिमान के प्रतिपादक है, जो लेवल दिए हैं टीचिंग के, तो उसमें जो स्मृति स्तर है, ठीक है, तो वो किसने दिया है? हमारा जो मेमोरी वाला है तो वो दिया है जॉन एफ हर्बर्ट ने। और जो मॉरिसन है इन्होंने दिया था हमारा, कौन सा दिया था मॉरिसन ने? इन्होंने दिया था हमारा बोध स्तर, और हंट ने दिया था चिंतन स्तर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है, मानसिक वृद्धि एवं विकास निम्न में से किसके द्वारा नियंत्रित होता है? तो ये हमारा अनुवांशिकता और हेरिडिटी और पर्यावरणीय कारक दोनों से, अनुवांशिकता एवं पर्यावरणीय कारक। क्वेश्चन नंबर फाइव है, अधिगम के नियम के तहत लॉ ऑफ रेडीनेस जो है, तो तत्परता का नियम है, वो हमारा एल्बर्ट एल थॉर्नडाइक ने दिया है, जिन्होंने बिल्ली पे एक्सपेरिमेंट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है सिक्स, निम्न में से कौन बालक में नैतिक मूल्यों के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? जो बच्चों में जो मॉरल वैल्यूज़ डेवलप होंगी तो वो प्रार्थना सभा में भी बच्चा के अंदर मॉरल डेवलपमेंट होता है, सही समाजीकरण का जो प्रॉपर सोशलाइजेशन होता है, बुद्धि भी इसमें एक इंटेलेक्ट जो है, इंटेलेक्ट जो है वो एक अच्छी भूमिका निभाती है। तो सही विकल्प यहाँ पर क्या हो जाएंगे हमारे सही। और I think ये स्लाइड रिपीट हुई है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, किस बुद्धि लब्धि स्तर का बालक सामान्य बुद्धि वाला कहलाता है? तो नब्बे से एक सौ नौ, इसको आप लोग रट भी सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर बाल्यावस्था का लक्षण है? इन्होंने पूछा है, है तो उत्तर बाल्यावस्था कौन सी होती है हमारी? नौ से लेकर बारह, ठीक है, छः से लेकर नौ होती है पूर्व बाल्यावस्था और नौ से बारह होती है हमारी उत्तर बाल्यावस्था। उत्तर मतलब बाद में, ठीक है, जो हमारी लेटर चाइल्डहुड होती है। तो इसमें आ, कौन सी बाल्यावस्था का लक्षण है हमें ये बताना है। तो हटी तो होती नहीं है क्योंकि वो शैशवावस्था में होती है। समय की संकल्पना वो भी नहीं होती क्योंकि वो पूर्व बाल्यावस्था का लक्षण है, ठीक है। वीर पूजा ये हमारा किशोर अवस्था में है, टीनेज जो एज ग्रुप होता है। तो हमारा जो इसमें थर्ड वाला ऑप्शन बचता है तो सामाजिक संकल्पना इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट हमारा विद्यार्थी की अभिरुचि एवं अभिक्षमता के बारे में वैध एवं विश्वसनीय निष्कर्ष पर पहुंचने की विधि है।
तो आप यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं बताऊंगी जो रट्टाफिकेशन है वो रटने ही पड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि हम उन्हीं से उनको फाइंड आउट कर सकते हैं। देखो शिक्षार्थी के जब भी आपको लगे ना जहाँ बच्चे की अभिरुचि की बात हो रही हो और अभिक्षमता की बात हो रही हो, तो उसके बारे में जब हम कुछ निष्कर्ष निकालना चाहते हैं ना वैध और विश्वसनीय, तो उसके लिए जो है वस्तुनिष्ठ प्रेक्षण विधि यूज़ की जाती है। क्योंकि हम बच्चे के स्पेसिफिकली अब दस बच्चों की अभिरुचि निकालोगे तो अलग-अलग बच्चे की निकालोगे ना, तो ऑब्जेक्टिविटी होनी चाहिए, मतलब अलग-अलग, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव ऑब्जर्वेशन मेथड यूज़ होता है जब आप बच्चे की अलग से अभिरुचि और अभिक्षमता, क्योंकि इनको आप ग्रुप में नहीं निकाल सकते हो, ठीक है, इनको आप इंडिविजुअली निकालोगे और जब इंडिविजुअल की बात होती है तो वहाँ पर ऑब्जेक्टिविटी होनी चाहिए। तो वस्तुनिष्ठ प्रक्षेपण विधि, और इसको आप ऐसे याद ना कर पाओ तो इंग्लिश में याद कर सकते हो, ऑब्जेक्टिव ऑब्जर्वेशन मेथड, ठीक है। और यहाँ पे प्रयोगात्मक विधि नाम से पता चल रहा होगा। और जो अंतर्निरीक्षण विधि है, जो इंट्रोस्पेक्शन मेथड है, इसके अंदर हम क्या होता है बच्चों के थॉट्स के बारे में हम लोग स्टडी करते हैं, थॉट्स के बारे में। लेकिन हमारा क्वेश्चन क्या है, हमारा क्वेश्चन है अभिरुचि और अभिक्षमता के बारे में, तो वस्तु प्रेक्षण विधि इसका सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा लक्षण अंतर्मुखी व्यक्तित्व का नहीं है? देखो अंतर्मुखी जो इंट्रोवर्ट पर्सनैलिटी होती है वो आत्मकेंद्रित होते हैं, बिल्कुल होते हैं, रूढ़िवादी होते हैं, होते हैं, और दब्बू होते हैं, होते हैं। सामाजिकता नहीं है, क्योंकि सामाजिकता जो है बहिर्मुखी वालों का लक्षण है, ठीक है। अंतर्मुखी जो खुद तक ही सीमित रहता है इस टाइप से, तो सामाजिकता इसका जो है करेक्ट हमारा ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की। निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? नहीं पूछा है, नहीं वाले क्वेश्चंस आपको बहुत ध्यान से देखने हैं। तो वृद्धि एवं विकास दो अलग अलग आयाम है, ठीक है। तो वृद्धि और विकास दो अलग अलग आयाम है, हमें पता है, ठीक है। लेकिन जो वृद्धि है वो विकास का पार्ट होती है, क्योंकि विकास एक वास्ट टर्म है थोड़ी सी। वृद्धि जीवन पर्यंत चलती है, ये वाला ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो वृद्धि है वो जीवन पर्यंत नहीं चलती है। आपकी हाइट ज़िंदगी भर थोड़ी बढ़ती है, आपके दांत बार बार टूट के नए थोड़ी उगाते हैं, है ना। और आपके आ, मतलब जो हमारे बॉडी में जो स्ट्रक्चर है वो डेवलप होता है ना, मतलब आ, उसकी जो ग्रोथ होती है वो एक टाइम के बाद रुक, हाइट आपकी एक टाइम के बाद रुक जाती है, ठीक है। और आपके अंदर जो बॉडी में जो चेंजेस होते हैं, ठीक है। अब ऐसा तो नहीं है कि आपकी लंबाई बढ़ रही है तो बढ़ती ही रहेगी, और आप आपके जो दांत हैं कुछ हैं, ठीक है, और बॉडी में कोई चेंजेस हैं, ठीक है, तो वो चीज़ ऐसी नहीं होगी कि वो होती ही रहेगी होती ही रहेगी, ठीक है। तो वो एक टाइम पे रुक जाती है, ठीक है। हमारे अंदर जैसे हम टीनेज होते हैं तो कुछ चेंजेस आते हैं हमारे अंदर, तो वो चेंजेस ऐसे तो नहीं है पूरी ज़िंदगी भर ही चलते रहेंगे, ठीक है। जैसे होता है कि लड़कों में होता है उनकी आवाज़ भारी हो जाती है जब बच्चा वो टीनेज में आता है। अब ऐसा थोड़ी अब ज़िंदगी भर ही उसकी आवाज़ बदलती रहेगी, भारी होती रहेगी या मीठी होती रहेगी, ठीक है। तो एक टाइम पीरियड के लिए होता है, तो वृद्धि जीवन पर्यंत नहीं चलती है। वृद्धि और विकास की प्रक्रिया का भाग है, मैंने बता दिया है।
विकास सतत प्रक्रिया है। सतत मतलब जो हमेशा चलती है, विकास डेवलपमेंट हमारा ज़िंदगी भर चलता है, मरते मरते भी हमारा डेवलपमेंट हो रहा होता है, ठीक है, ऐसा हमें डाइट में बताया गया था। विकास, ठीक है, जो विकास है उसकी कोई हमारी वो नहीं होती है, हम हमेशा कुछ ना कुछ हमारे अंदर चेंजेस होते हैं और इसको हम माप नहीं सकते हैं, ठीक है। हम कितना मैच्योर हुए, हमारा बिहेवियर कैसा है, हम इमोशंस को कैसे बैलेंस कर पा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें तो ऐसा तो है नहीं रुक जाएंगी एक टाइम पे, तो हमेशा चलती रहती हैं, है ना। तो ये इसका ऑप्शन जो हमारा है सेकंड गलत हो जाएगा। बालकों में व्यक्तिगत विभिन्नता में निम्न में से कौन सा कारक जिम्मेदार है? अगर बच्चों में इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं तो बुद्धि उसका जो है कारण होती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, यहाँ पे परिपक्वत सही कथन बताना है आपको, कौन सा कथन सही है। परिपक्वता में अभ्यास का महत्व होता है, परिपक्वन एक शारीरिक क्रिया है, परिपक्वता मृत्यु पर्यंत चलती है, उसके बाद परिपक्वता में केवल मात्रात्मक बदलाव सम्मिलित होते हैं। तो परिपक्वता, परिपक्वन जो है वो एक शारीरिक क्रिया है, कहीं ना कहीं वो हमारी बॉडी से ही रिलेट होती है, बायो, बायोलॉजिकल तरीके से आप इसको सोच सकते हैं। तो हमारा क्वेश्चन जो ऑप्शन टू है वो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, वह गत्यात्मक बल जो बालक के व्यवहार को ऊर्जा देता है और सीखने की क्रिया करता है वह है। तो the dynamic force the energizes behaviour and compels the child to act to learn is, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा हमारा करेक्ट प्रबल प्रेरणा, जिसको इंग्लिश में हम ड्राइव बोलते हैं, ठीक है। तो बच्चा जब सीखता है तो उसके लिए कोई लक्ष्य होना चाहिए, ठीक है, और जो है प्रबल प्रेरणा मतलब नीड क्या है उसकी, ठीक है, और उसमें क्या क्या वो अवरोध आ रहे हैं, उसको क्या क्या प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे मेरी ज़रूरत है कि मुझे भूख लगी है और मेरा लक्ष्य है कि मुझे रोटी खानी है, ठीक है, और अब अवरोध अवरोध जैसे मुझे बनानी नहीं आती या गैस ख़त्म हो गई है, तो ये सारे अवरोध हैं, और जिस तरीके से मैं उन सब चीज़ों को मैनेज करूँगी तो उसका मतलब लर्निंग हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे यही है कि वह गत्यात्मक बल जो बालक के व्यवहार को ऊर्जा देता है और सीखने की क्रिया करता है, ठीक है, तो वो ड्राइव हो जाएगा। निम्न में से कौन सी शिक्षण व्यूह रचना संज्ञानात्मक, भावनात्मक एवं मनोविज्ञानात्मक पक्षों के तहत अधिगम उद्देश्यों को पूरा करती है? तो भूमिका निर्वहन इसका, क्योंकि इसमें सब कुछ आ जाएगा आपका, ठीक है। व्याख्यान को तो कभी टिक ही मत करना, ठीक है, और स्पेशली प्राइमरी लेवल के लिए। तो उसके बाद हमारा नेक्स्ट है पुनर्बलन निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया का भाग है? अधिगम का है, इसका तो रटे लो, ठीक है। हमारा जो रीइंफोर्समेंट है वो बेसिकली हमारा किसमें चलता है? हमारा लर्निंग में। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की कितनी अवस्थाओं की व्याख्या की है? तो चार है और ये सबको पता होगा, ठीक है। कौन कौन सी है?
ओके, ये मुझे आप लोग कमेंट में बताएंगे कौन कौन सी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन है, निम्न में से कौन सा कार्य सूचक क्रिया भावनात्मक पक्ष की नहीं है? नहीं पूछा है। स्वीकारना भावनात्मक पक्ष में है, आज्ञा पालन है, प्रभावित करना है, बट फ़र्क करना भावनात्मक पक्ष का जो है कार्यसूचक क्रिया का भावनात्मक पक्ष नहीं है। उसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो मेधा एवं सृजनात्मक एक दूसरे के पर्यायवाची हैं, तो यही गलत है, मतलब यही सही नहीं है, क्योंकि जो intelligence and creativity are a synonym बिल्कुल भी नहीं। अगर मैं सृजनात्मक हूँ, मैं क्रिएटिव हूँ, इसका मतलब ये थोड़ी है कि मैं इंटेलिजेंट भी हूँ, ठीक है। दोनों सिमिलर नहीं है, दोनों अलग है। देखो जैसे कि यहाँ पे है, एक इंटेलिजेंट बच्चा सृजनात्मक हो सकता है, सृजनात्मक ना हो, ठीक है। जो एक बच्चा है इंटेलिजेंट बहुत है, लेकिन ज़रूरी थोड़ी है वो क्रिएटिव हो, ऐसा नहीं हो सकता। एक सृजनात्मक बालक ऊंचे दर्जे का मेधावी हो सकता है, हो सकता है एक क्रिएटिव बच्चा अच्छा इंटेलिजेंट भी हो, लेकिन नहीं भी हो सकता, ठीक है। तो काफ़ी सारी हमारी जो है कंडीशंस है, लेकिन हम दोनों को इक्वल नहीं मान सकते, वही हमारा गलत ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, निम्न में से कौन से पर्यावरणीय कारक व्यक्तित्व को प्रभावित करते हैं? तो सारे ही प्रभावित करते हैं, तो हमारा डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ज्ञानी ने अपनी पुस्तक the condition of learning में कितने सीखने के प्रकार बताए हैं? तो आठ प्रकार बताए हैं, और बुक का नाम याद कर लेना, ज्ञानी ने अपनी पुस्तक लिखी है the conditions of learning, तो इसका एट आंसर सही हो जाएगा। उसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, शिक्षा मनोविज्ञान की विषय वस्तु निम्न में से किन कारकों के ओत प्रोत घूमती है? जो हमारा साइकोलॉ एजुकेशनल साइकोलॉजी है, तो वो शिक्षण एवं अधिगम अनुभव, शिक्षण एवं अधिगम प्रक्रिया, अधिगम परिस्थितियाँ, तो सभी विकल्प हमारे क्या हो जाएंगे सही। ट्वेंटी थ्री है, निम्नलिखित में से कौन सा अनौपचारिक शिक्षा का स्रोत नहीं है? नहीं पूछा है, नहीं वाले क्वेश्चंस बहुत ध्यान से देखने हैं। अनौपचारिक शिक्षा कौन सी होती है? जो हम कहीं से भी ले सकते हैं, ठीक है। तो अब माता पिता द्वारा दी गई शिक्षा अनौपचारिक है, कहीं से भी ले रहे हैं, कोई इसके लिए आपको कहीं एडमिशन तो लेना नहीं पड़ा, पास पड़ोस से ले सकते हो, साथियों से ले सकते हो। लेकिन जब आप स्कूल क्लास में ले रहे हो ना, तो वो औपचारिक में आती है, वो फॉर्मल एजुकेशन होती है, तो फोर्थ आप, आप ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा आंतरिक अभिप्रेरणा का उदाहरण है कि आप इंटरनली मोटिवेट हो? विद्यालय फुटबॉल टीम में चयन होना, स्वयं के लिए समस्या का समाधान करना, जन्मदिन पर पोशाक मिलना, सभी विकल्प सही है। तो सभी विकल्प तो सही नहीं है। अगर फुटबॉल टीम में आपका चयन हुआ है तो आप एक्सटर्नली मोटिवेट हो, क्योंकि किसी और के द्वारा किया गया है आपको चयन, ठीक है। जन्मदिन पर आपको पोशाक मिली, आपने थोड़ी ली है, मिली है ना आपको, तो आप इंटरनली मोटिवेट कैसे होगे? किसी ने आपको मोटिवेट किया है। तो स्वयं के लिए समस्या का समाधान करना, तो टू वाला इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, निम्न में से कौन सी विधि प्राथमिक स्तर पर शिक्षण के लिए उपयुक्त नहीं है? नहीं पूछा है भाई, व्याख्यान मैंने पहले ही बताया था, काट देना इसको। शिक्षा मनोविज्ञान अधिक बल देता है छात्र केंद्रित शिक्षा पर, तो इसको रट लो बिल्कुल। उसके बाद हमारा है कक्षा में शिक्षण सहायक सामग्री का उपयोग किया जाता है, क्यों किया जाता है? विशिष्ट अधिगम परिस्थितियाँ निर्माण के लिए, कि हम एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट कर सके जिसमें बच्चा अच्छे से लर्न कर सके। Next question, question number twenty eight है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा आयाम मानसिक विकास के तहत आता है? तो देखो यहाँ पे <coughs> मानसिक विकास मतलब जो आपका मेंटली जो डेवलपमेंट आप कह सकते हो। देखो यहाँ पे अनुराग है वो हमारा हार्ट बाय हार्ट होगा, अफेक्शन जो है हमारा। ईमानदारी बाय हार्ट होगी जो हमारी ऑनेस्टी है। आकार है वो हमारा विजुअल होगा, ठीक है, आंखों के द्वारा हम देखेंगे तो भाषा इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। वह अवस्था जब बालक अपने अभिभावकों के साथ कम आनंदित होता है संबंधित है। तो आप किसी के साथ बैठेंगे उठेंगे बातचीत कर रहे हैं और आप खुश नहीं हैं तो वो कैसा विकास होगा? ऑब्वियसली सामाजिक विकास होगा, ठीक है। भाषा तो होगा नहीं क्योंकि आप भाषा तो सीख नहीं रहे हो ना, ठीक है ना, और मानसिक विकास तो होगा नहीं ना शारीरिक विकास होगा। तो आप अगर खुश नहीं हैं किसी के साथ, जैसे बैठे हैं बात कर रहे हैं, तो एक तरीके से आप सामाजिक, ठीक है, सोशल डेवलपमेंट यहाँ पे आ जाएगा। और सोशल डेवलपमेंट की थ्योरी किसने दी है? वाइगोत्स्की ने, और पता ही होगा आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, निम्न में से किसे व्यक्तित्व की नैतिकता वाली भुजा कहेंगे? तो नैतिकता वाली भुजा आप लोग रट लो, सुपर परा जिसको हम सुपर ईगो बोलते हैं, ये हमारी बेसिकली नैतिकता से जो मॉरलिटी है, मॉरल आर्म है, उससे कनेक्ट होती है। और जो ये इड ईगो और ये सुपर ईगो की जो थ्योरी दी है, ये दी है सिगमंड फ्रायड ने, और पता होगा आपको, जिनको नहीं पता मैं बता देती हूँ, सिगमंड फ्रायड जी द्वारा दी गई ये थ्योरी है। और होप ये थर्टी क्वेश्चंस आपके लिए हेल्पफुल रहे। कहीं कोई डाउट रहा हो या कहीं कुछ मैंने गलत बताया हो तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं, कहीं कोई सजेशन देना हो तो आप लोग मुझे वो भी बता सकते हैं। So thank you so much.